हेलो फ्रेंड्स तो चलिए आज बनाते हैं केले की कोफ्ते की सब्ज़ी। इसके लिए मैंने कच्चा केला ले लिया है और केले को हम इस तरह से छील लेंगे। तो आप चाकू की मदद से इस तरह से केले को छील लें। केले को छीलने के बाद हम इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे ताकि जब हम इसे उबालें तो हमारा केला जल्दी से पक जाए। तो गर्म पानी मैंने ले लिया है। पानी में केला और नमक डालकर ढककर 15 से 20 मिनट तक इसे उबाल लें। केला उबल चुका है और ये सॉफ्ट हो चुका है। तो बस जब हमारा केला गर्म रहे तभी हम इसे गर्म ही में मैश कर लेंगे, नहीं तो ये ठंडा हो जाएगा तो ये बिल्कुल अच्छे से मैश नहीं होगा। अब मैंने इसमें डाला है बारीक कटा प्याज। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन जो मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, हरी मिर्च और धनिया पत्ता। इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे मैंने डाला है नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। मसाला हम इसमें थोड़ी कम मात्रा में डालेंगे और काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। दो से तीन चम्मच मैंने बेसन डाला है, इसमें इससे अच्छी बाइंडिंग आएगी। तो अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आटे की तरह इसे गूंद लेंगे। ध्यान रहे, हम इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर आप इसमें पानी डालेंगे तो ये बिल्कुल गीला हो जाएगा। तो बिना पानी के हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे। अब हम इसे कोफ्ते का शेप दे देंगे। तो आप हाथ में भी थोड़ा सा तेल लगाकर ग्रीस कर लें हाथ को ताकि ये चिपके ना। और हम इस तरह से सारे कोफ्ते रेडी कर लेंगे। अब मीडियम हॉट ऑयल में मीडियम फ्लेम पर हम एक एक करके सारा kofta डाल देंगे और पलट पलट कर हम इसे सात से आठ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। हम इसे अच्छे से अंदर से पका लेंगे ताकि हमारा kofta अंदर से अच्छे से पक जाए और ऊपर से अच्छा कलर आ जाए। देखिए हमारे कोफ्ते में काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है। तो एक एक करके हम अपने कोफ्ते को निकाल लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे जीरा, तेज पत्ता और सूखी लाल मिर्च। दो से तीन प्याज को बारीक काट कर मैंने इसमें डाल दिया है और हाई फ्लेम पर हम प्याज को अच्छे से भून लेंगे। तो ब्राउन होने तक आप प्याज को अच्छे से भून लें। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच इसमें डालेंगे सब्जी मसाला और आधा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है। तो मसाला डालकर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ग्रेटेड लहसुन और इन सबको थोड़ा सा पानी डालकर हम अच्छे से भून लेंगे। इस समय फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम मसाले को भून लेंगे। मसाला भून जाने के बाद मैंने इसमें दो टमाटर को बारीक काट कर डाल दिया है। तो बस इसे भी हम मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। हम हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक मसाले को भून लेंगे और फ्लेम को हम फिर लो टू मीडियम फ्लेम कर देंगे और इसमें भी हम तीन से चार मिनट तक मसाले को भून लेंगे। देखिए हमारा मसाला अच्छे से तेल छोड़ चुका है।
इसका मतलब हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो बस एक से दो मिनट तक हम इसे और भून लेंगे और ग्रेवी अनुसार हम इसमें पानी डाल देंगे। जब पानी में एक अच्छा उबाल आ जाए तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी को उबल जाने के बाद हम इसमें डालेंगे अपने कोफ्ते। तो एक एक करके आप इसमें सारा kofta डाल दें। ऊपर से मैंने डाला है थोड़ा सा गरम मसाला। तो हम इसमें स्वाद के लिए डालेंगे धनिया पत्ता। हमारे कोफ्ते की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है।